दोस्तों डोग कितने लॉयल होते हैं पहले जब डोड़ा थी वो डोड़ा से बहुत क्लोज था लेकिन तब ही वो मेरे साथ बहुत ही मस्ती करता खेलता लेकिन डोड़ा के साथ वो अलग सी फिलिंग थी जब डोड़ा के जाने के बाद वो धीर धीर मेरे साथ बहुत क्लोज जाता है तो नीचे चला जाता है जो अधर पूरे रूम में कहीं सोते रहते हैं इसको मैं बेट बनाके देता हूं अच्छा सा तुम बेट के ऊपर नहीं सोता है लेकिन नीचे सोएगा कहा है क्यों कि लोगो सायद गर्मी लगता होगा पहले जब डोड़ा थी तो डोड़ा के साथ यह काफी क्लोज था खेलता था उसके साथ 엇मोशनली काफी इसको सबुसायद अपना एमोसन सेर भी करता था खफी क्लोज था लेकिन डोड़ा के चाने के बाद यह मेरे से काफी खट्रोल गया है यह हमेशा मेरे साथ रहता है मैं कहीं से आओं तो यह मुझे यह सिर्फ एक डॉग का बात नहीं है यह हर डॉग ऐसे ही होते हैं तो डॉग हमेशा हर ओनर के साथ ऐसी लॉयल रहते हैं बस वह थोड़ा सा इंपोर्टेंस चाहते हैं आप उसके साथ थोड़ा सा खेलेंगे तो बहुत ज्यादा कुछ हो जाता है जैसे हम लोग बाहर से घर आते तो यह उचलने लगता है खेलने के लिए क्योंकि उसे लगता है अब कितना अच्छा हुआ मेरा ओनार आगी अब उसके साथ खेल पाऊं चोटे थे दूद पीता था तो चोटु अपने आपको अकेला मैसुस करता था तो हम इसे हमेशा ही बाहर लेके जाते थे इसे इंपोर्टेस और ज्यादा इसके जो इसके जो खालीपन है इसके दिमाग में हमेशा यह घुसा रहता था था कि दोड़ा नहीं है अब मैं अके बहुत बदमास हो गया चोटु को तंग करके रखता है तो चोटु भी अभी डोड़ा को अम प्रिजेंट में सायद भूलाने की कोशिस कर रहा हो या खुस रहने की कोशिस कर रहा हो यह अभी काफी है खुस रहता है मेरे साथ रहता है और हमेशा डॉग जो होते हैं अपने नोच दिया, काट दिया, नहीं, वो डॉग जो है ओनर को कभी भी नोचता काटता नहीं, वो खेलने के लिए जाता है, हो सकता है, बाच्चान से उसका नाकुन या फिर नात लग जाए, वो कभी भी आपको हाम नहीं करता है, दोस्ते डॉग ही एक ऐसा जीवे, जो खुझ से जादा अपने ओनर को प्यार करता है, ऐसा अपने इंसान में भी नहीं देखा होगा, इंसान जीसे सेल्फिस होते हैं, डॉग कभी नहीं होते हैं, वो अपने आपको हाम करके भी अपने ओनर को बचाते हैं, इसलिए मेरा और छोटू का रिस्ता हमेशा ऐसा ही बना रहता है और बना रहेगा हमेशा छोटू कू ऐसे ही करें गए आपैसे हमेशा तूम करोते नहीं करोंगे पूल तो नहीं जायोगे ना तुम्हारा मुच नहीं है तुम अभी अभी यह काफी खूस है और मेरे साथ हमेशा इसे ही खूस रहता है हम ऐसे इसके साथ हमेशा इसको तंग करते रहते हैं कभी तंग नहीं होते हैं वह हमेशा आपके साथ खेलने के कोशिस करते हैं आपको लगता है वह अकेला बैठा हु तो आप हमेशा खुश रहिए और अगर अपने पास डॉग रखते हैं तो इसको भी हैपी रखिए थैंक यू पर वाचिंग